नमस्कार दोस्तों, तो आज हमीरपुर बोर्ड की तरफ से तीन नई नोटिफिकेशन आई हैं। दो पोस्ट कोड के आपके रिजल्ट आउट कर दिए हैं और एक पोस्ट कोड की आपकी आंसर की भी निकाल दी है। तो वो दो पोस्ट कोड कौन से हैं और एक पोस्ट कोड है जिसकी आंसर की निकाल दी है, उनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले नोटिफिकेशन की तरफ, तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहे। तो पहली नोटिफिकेशन है जो आपकी स्टेनोटाइपिस्ट का एग्ज़ाम हुआ था 25 अक्टूबर 2020 को ये करवाया गया था। पोस्ट कोड था आपका 755, 32 पोस्ट इसमें भरी जानी थी। तो इसमें कुल कितने अभ्यर्थी पास हुए हैं, तो वो 640 अभ्यर्थी इस परीक्षा में पास हुए हैं। तो आप स्क्रॉल करके भी अपने रोल नंबर को चेक कर सकते हैं। उसके बाद बात करें इनका जो स्किल एंड टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा 27 एंड 30 जनवरी को एंड 1 फरवरी को एंड 6 फरवरी को ये करवाया जाएगा साढ़े नौ बजे computer lab of Hamirpur board में। अब बात करते हैं दूसरी नई नोटिफिकेशन के बारे में। दूसरी नई नोटिफिकेशन जो आपका मार्केटिंग असिस्टेंट का आपका एग्ज़ाम हुआ था 31 अक्टूबर 2020 को ये करवाया गया था। इसमें कुल दो अभ्यर्थी इस परीक्षा को पास कर पाए हैं। पोस्ट कोड था आपका सात सौ सत्तावन। तो आप देख सकते हैं कि कौन से अभ्यर्थी इस परीक्षा में पास हुए हैं, अजीत सिंह एंड अर्पणा शर्मा। अब बात करते हैं तीसरी नई नोटिफिकेशन के बारे में, तो हमारे साथ वीडियो अंत तक बने रहे। तीसरी नोटिफिकेशन है जो आपका टीजीटी कमीशन करवाया गया था 13 दिसंबर 2020 को ये करवाया गया था। पोस्ट कोड था आपका सात सौ पचानवे। और आप अगर किसी भी अभ्यर्थी को लगता है कि उनके क्वेश्चन ठीक हैं और आंसर की में आपको गलत बताएं तो आप 20 जनवरी 2021 को 5 बजे अपनी आपत्तियां दर्ज करवा सकते हैं उनके कार्यालय में विथ प्रूफ के साथ। तो आप जब भी आप अपनी आपत्तियां दर्ज करवाएंगे तो अभ्यर्थी का नाम, पद का नाम एंड कोड आप एंड अपना रोल नंबर उसमें आप दर्शा सकते हैं ताकि आप अपनी आपत्ति उनको दर्ज करवा सकें। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे।